असलाम लेकुम क्या आला प्यारे बचो ठीक है आज क्लास टू इंग्लिश लाज यूनिट वान लेसन फोर हमने कल किया था यूज आफ माई यूर हीस हार देर आर अवर ठीक है आज हम आज उसका पार्टू भी करेंगे लुक एड़ टेबल अबाव टॉम्स फैमली ठीक है य जिस हैडिंग के नीचे जो टिक है उसका मतलब है वो चीज उसको पसांद है करना वो काम करना पसांद है मतलब singing, drawing, riding a bicycle and reading ठीक है अब सबसे पहले टॉम, टॉम को देखें उसको क्या क्या पसांद है जिस जिस क्या आगे उसका टिक हुआ होगा वो काम उसको करने पसांद ह वो जिसके आगे टिक नहीं होएं, वो चीज उसे पसंद नहीं है, ठीक है, सबसे पहले Tom, कि आगे देखे, Singing कि आगे टिक नहीं है, मतलब उसे Singing करना पसंद नहीं है, उसको क्या का पसंद है Tom को, Drawing करना पसंद है, Riding a Bicycle, Cycles लाना अच्छा लगता है, और Reading करना अच्छी ल पसंद है, सबसे उपर किसके उपर टिक होएं, Singing, गाना गाना उसे अच्छा लगता है, Drawing करना पसंद है, और Reading करना पसंद है, उसे क्या काम अच्छा नहीं लगता, Riding a Bicycle, Cycles लाना उसे पसंद नहीं है, ठीक है, इसी तरह Next, Tom's Father को क्या क्या पसंद है, Singing, Riding a Bicycle and Reading, और पसंद है, इसी को आपने, Copies पर नोट डाउन करने, इस समयने अभी आपका किया हुआ है, इसी को आपने, उपर लिखने, Tom likes, Drawing, Riding a Bicycle and Reading, ठीक है, He doesn't like, ये है, Singing, ठीक है, उसको क्या नहीं पसंद, Singing करने अपसंद नहीं है, इसी तरह Number 2 है, Tom's Mother likes, Singing, Drawing and Reading, She does not like, Riding a Bicycle, ठीक है, Number 3 है, Tom's Father likes, Singing, Riding a Bicycle and Reading the, and Reading, He does not like, Drawing, Next है, Tom's Sister likes, Singing, Drawing and Riding a Bicycle, She does not like, Reading, ठीक है, ये हमने, जिस जिस क्या के उन्होंने टिक किया वह, वो चीज़े उन्हें करने पसंद है, जिस चीज क्या के टिक नहीं है, वो करना उन्हें पसंद नहीं है, ठीक है, अब हम आते हैं, English B की दरब, कल मैंने आपको Masculine, Feminine दिये थे, Masculine मतलब मुझकर, Feminine मतलब Monas, कल आमने पहले First Five किये थे, Father, Mother, Brother, Sister, Uncle, Aunt, Man, Woman, King, Queen, आज हम Next Five करने वाले हैं, First है, Cock, मीन मुरुगा, Hen, मीन मुरुगी, Horse, घोड़ा, मेर, घोड़ी, Washerman, धोबी, Washerwoman, धोबन, Son, बेटा, दॉर्टर, बेटी, Nephew, भतीजा, नीज, भतीजी, ठीक है, जाता किया आपका काम होगा, कॉक से लेके, Nephew या नीज सक, ठीक है, यह आपने Copies पे Note Down करने हैं, और इनको अच्छे तरीके से याद करने हैं, ठीक है, आज के लिए आपका यही काम है, English B का, और English A का भी वही है, जो आपने Copies पे लिखना है, ठीक है, प्यारा बचो, अल्लाफीज, अल्लाफीज,